मोदी जी की सुनामी थी और उस सुनामी दोनिया की जफ्ता ने उजे रख को रोकने का काम किया और हम लोग सभी विधान्थावा में उसक्ति भी जीते हैं और इंडियाघडवंदन की औरुज़ार चौबीस में। इसलिए दिमाज में सब लोग साफ कर लीजे कोई किजी को भ्रम में रहने के आप सकता नहीं है आज कल कुछ जो कुछ जो अतथा कजित कुछ लोग इसमें कुछ लोग एक छोटे से कवरे में बैट जाते हैं कुछ वोटल वाले वहीं पे सरकार बना देते हैं वहीं पे सरकार गिरा देते हैं वहीं पे गड़बंदन बना देते हैं वहीं पे गड़बंदन तोर देते हैं वहीं पे कंडिडेट भी तई कर देते हैं तो ये जो कंडिडेट तई करते हैं थोरे बहुत लालच में आके लोगों को भ्रम फेलाने के लिए एक बंद कमरे में दो आती बैटते हैं, एक मुबाइल लेते हैं, एक यूट्यूबर काते हैं, लोग इसको, यूट्यूबर, वहीं सब पही कर देते हैं, सब को जनता भी जानने लगे, अब यूट्यूबर क्या करता भाई, कुछ मिल गया, पांचेता सजार मिल गया, उसी में यूट्यूबर सब भी करने लगता है, यह सब कहीं कोई भ्रम नहीं है, इंदिया कटवंदा, यहां से जनता दे नरैटेग, दो बार चुमाव जीती है, तिसरी बार भी लड़ेगी, और तिसरी बार भी जीतेगी, इसलिए किसी को इसके कोई भ्रम रखने के आप सकता नहीं, पुरो सांसत हैं और दावा कर रहे हैं कि वो पॉड़ेश के टिकट परियां से डढ़ेगे, यह बिसे है, इंदिया के डवंदर के सिर्शनेत्रित को तई करना है, अब कोई क्या दावा कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं उसके नहीं जाना टिकट मिलेगे नहीं मिलेगे वाले कमीटी पे तो हूँ नहीं जो मैं बता सकता हूँ अब लेगा मारनी मुक्वांतिर की इस गुमार्णी और बिहार की सरकार में जो जाति जन्गन्ना को उकासित करने का काम किया, मिस्चित रूप से बिहार ही नहीं आज पूरा देश जितीस कुमारी मुक्वांति के तरफ देख रहा है और यहार पहला राज्य है जो जाति आदारित गवना कराके प्रकासित करने का काम किया है और इस गन्ना थे जो समाज के अंति पैदान पे बैठी लोग है वंचित समाज के लोग है धलित समाज के लोग है नुसुचित जाती के लोग है अकलियत समाज के हमारे लोग है अगर के लोग को पता नहीं होगा कि कितनी जातियां है और इनकी इस्थिति क्या है सरकार अगर के पास अगर आकरा नहीं होगा और सबकी आर्थिक इस्थिति की इस्थिति का पता नहीं होगा तो आज जातिया धारित गन्ना हुआ है आर्थिक रूप से भी उसकी समिक्षा हुई है अब सरकार को भी उसके लिए जो समाज के बच्चित समाज हैं अंतिंपैदान के लोग बेठे हैं उसके उत्थान के लिए उसको आगे बढ़ाने के लिए सरकार अग नीती बनाएगी उसके लिए कारिकरम बनाएगी तो उस कारिक्रम के माध्यम से जो पीछे हैं, उनको भराबरी में लाने का काम किया जाएगा, उसको आगे लाने का काम किया जाएगा और यह जातिया अलानी घंदा, निश्चित रूप से हम मानने मुकमंत्री जी को सभी लोग बधाई दे रहे हैं और जो पिछरी जातिया हैं, अति पिछरी समाज के लोग हैं, अनसुचित जाती, अनसुचित जन जाती, कि जो छोटी छोटी जातिया हैं, आज सभी लोगों में खुसी है, कि हमारी गंदा हुई है, हमारे जो सचार सोच रही है, अज बहुत बड़ा काम है, और जाति गंदा के साथ साथ जो आरक्षन है, आज जोरुत है कि आरक्षन को बढ़ाने क्याब सकता है और देश के परिधान मंत्री जी कोगी पूरे देश में गेंद्र की सरकार को जाती धुने साथ में हर राजी के हिसाब से टय करना चाहिए कि जो समाज में देवे पुछले लोग हैं उसके उत्थान के लिए केंदर सरकार को भी निती बनानी चाहिए और जो आरक्षन है उसका दाइरा बढ़ाना चाहिए जिसकी जितनी आवादी आवादी के हिसे आप से इस्यदारी ते करनी चाहिए जिसी वर्ग के लिए जेनरल व नौकरियों में आरक्षन और प्राइविट शेक्टर में भी आरक्षन की ववस्ता सबस्था केंदर सरकार को करनी करना चाहिए दो फिसे हैं एक तो जाति आधारीत गणना पूरे देश में होनी चाहिए और आरक्षन सरकारी करना चाहिए और आरक्षन को त rikt q जो भी है उसकी समिक्षा हो रही है, जो भी लोग चर्चा ही हैं आपस हो बेठके, उसकी समिक्षा होगी, सरकार ने समों के बात को लोग आपस में बिचार विमर्स की और सरकों की वातों को सुना जाएगा, जो आकड़ा आया है, इसके खिलाब गोडू याची का भी नाहर की ओटा कर लोग आ modeling लो गया सतंतर है, उसके कोयी परतीक्रिया नहीं देना चाहिएके, प्रत्रण मंत्री जी ने काया है कि हंग्नो को बातने कीकिये साजिस हैः कौन हिंदुों को बाटता है कौन हिंदु धर्म के आधार पे राजनित कर रहा है इस पे पुरा देश जान रहा है इस पे कोई विसे नहीं है और हिंदुों को क्यों बाटा जाएगा है लोग तो हो हमारे निता निपीज कुमार के सभी जाती धर्म के लोगों को लेके चलने का काम किये हैं और सभ के हित में काम किये हैं वह ऐसा समाज नहीं है विहार में जिसको नितीज कुमार जी ने और विहार की सरकार ने अचुता किया हो सभ के हित के लिए अगरी हो पिछ्र नहीं है